दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने channel power of my intraday में। दोस्तों आज बहुत दिनों बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। इसके पहले मैंने बजट डे पर वीडियो बनाया था और उसके बाद मैं आज वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मैं कुछ कामों में बिजी था। ये काम भी उतने ही ज़रूरी थे जितने ट्रेडिंग करना। <clears throat> मेरे पास आप लोगों के बहुत सारे लोगों के मैसेज लगातार मिल रहे थे कि सर आप वीडियो नहीं बना रहे हैं, क्या बात है। तो दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं था, मैं थोड़ा सा बिजी था इसलिए ये वीडियो नहीं बना पा रहा था और मैं आप लोगों को कोई टिप्स या कॉल्स या LEVELS भी नहीं दे रहा था। उसका भी रीज़न यही था कि एक तो मैं काफ़ी बिजी था, दूसरा मेरे पास कई लोगों के मैसेजेस आते थे कि मैं जब आप लोगों को अपना स्क्रीनशॉट दिखाता था तो आप लोग देखेंगे कि मैं तो 100 क्वांटिटी बाई किया हूँ, लोग 1000, 2000, 5000 तक क्वांटिटी बाई या सेल कर देते थे बैंक निफ्टी में कॉल या पुट में। तो दोस्तों मैं आपको यही समझाना चाहता हूँ कि अगर मैंने कोई चीज़ बाई की है या सेल की है तो मेरे पास उसके पीछे पूरा प्लान है। क्या प्लान है कि मैंने उसे जिस रेट पे बाई की है, अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट गया तो मैं कहाँ पर उसको स्टॉप लॉस लगाऊंगा, अगर मार्केट मेरे टारगेट पे आ गया तो मैं कहाँ पर उसको एग्जिट करूँगा। मेरे पास पूरा पूरा प्लान था। लेकिन जब मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट डालता था तो वहाँ पर आप लोगों को मेरा बाइंग प्राइस या मेरा सेलिंग प्राइस आपको दिखाई देता था और आप केवल उसको देखकर आप एंट्री कर लेते थे। कई बार बहुत से लोग प्रॉफिट बुक कर लेते थे और कई बार कई सारे लोग ट्रैप हो जाते थे। तो मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से किसी भी कारण से आपका लॉस हो, इसीलिए मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट नहीं डाल रहा था। लेकिन आज मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आप लोगों को कैसे ट्रेड करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ एक समस्या रहती है जो मैं इन दिनों लगातार देख रहा हूं। मेरे पास लगातार कॉल्स आते हैं और इस चीज़ को मैं बार-बार महसूस करता हूं कि आप लोग एक सिमिलर गलती सभी लोग कर रहे हो। तो देखिए, किसी भी चीज़ में सफलता के केवल तीन मूल मंत्र हैं। अगर आप शेयर मार्केट से पैसा बनाना चाहते हैं तो केवल तीन मूल मंत्र हैं। उन तीन मूल मंत्र को आप गांठ बांध लीजिए, उसके बाद आप ट्रेड करिए, कोई दिक्कत नहीं है।
जैसे कहते हैं ना, अधजल गगरी छलकत जाए। होता क्या है जनरली कि आप लोगों के पास पूरा ज्ञान नहीं होने के कारण आप लोग लगातार लॉस करते रहते हैं। क्यों? उसका कारण मैं बताता हूँ। मैं आपको तीनों स्टेप बताता हूँ, तीनों मंत्र बताता हूँ कि आप ट्रेड को कैसे करिए और उसको एग्जाम्पल के रूप में मैं आज लेता हूँ। जैसे आप देख रहे हैं कि अभी मुझको थर्टी थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है। बैंक निफ्टी का फरवरी फ्यूचर, उसमें मैंने तेरह हज़ार रुपये का प्रॉफिट बुक किया। छत्तीस पाँच सौ की पुट पे हमने तीन हज़ार सात सौ रुपये का प्रॉफिट बुक किया। इसमें COPPER में सोलह हज़ार का प्रॉफिट मेरा चल रहा है। इसको मैं एक दो बार रिफ्रेश भी कर देता हूँ आपकी संतुष्टि के लिए। आप देखिए, ये दूसरा आस्था में आपको पता है मैंने ट्रेड किया था, स्क्रीनशॉट भी आपको डाला था, इसमें thirty three thousand seven forty one का प्रॉफिट है। और ये ऐसा नहीं है कि एक बार में हो गया, मैंने हंड्रेड हंड्रेड क्वांटिटी करके दो बार में, एक बार फिफ्टी क्वांटिटी, इस तरह से मैंने इसको लिया था। छत्तीस नौ सौ का पुट, सैंतीस दो सौ का कॉल, यहाँ पर आप देखिए छत्तीस पाँच सौ का पुट। तो कब कौन सा स्ट्राइक प्राइस चूज करना है ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। तो कैसे कैसे आपको करना है, क्या देखना है। जैसे आज की चार्ट की मैं बात करूं, ये देखिए बैंक निफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट है। ये बैंक निफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट है। एक सेकंड में फ़ोन को थोड़ी देर के लिए बंद कर देता हूँ। ये बैंक निफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट है और इसमें देखिए बिल्कुल अगर आपकी आंखें तेज हैं, आंखें तेज होने का मतलब है आपको experience है, तो मार्केट आपको खुद भी खुद बता देता है। अब देखिए आज ऐसा नहीं कि केवल आज, कल भी मैंने शायद कल कितनी सोलह तारीख थी, हाँ ये देखिए कल मैंने बीस हज़ार का प्रॉफिट बुक किया था। तो प्रॉफिट होता है, ऐसा नहीं है कि प्रॉफिट नहीं होता, बस आपको पता होना चाहिए कि आप कहाँ पर ट्रेड लेना चाहते हो। जैसे अगर मैं आप लोगों को बताऊं, मैंने आप लोगों को पंद्रह तारीख को मॉर्निंग में ही मार्केट ओपन होने के पहले ही आपको एक चीज़ बताई थी, उसको आप देखिए, हाँ ये ये देखिए मैंने आप लोगों को बताया था, इसको थोड़ा सा बड़ा कर दें तो आप लोग इस चीज़ को समझ जाएंगे। इसको देखिए आप, मैंने आप लोगों को क्या लिखा था, नौ बज के तेरह मिनट पे मार्केट ओपन नहीं हुआ था, मैंने आपको लिखा बैंक निफ्टी रेजिस्टेंस जोन में ओपन हो रही है। जब तक बैंक निफ्टी इंडेक्स में छत्तीस छः सौ छत्तीस के ऊपर नहीं निकलती बाई नहीं करना है। मैंने आपको स्पष्ट बता दिया था कि छत्तीस छः सौ छत्तीस एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था और उसके ऊपर निकलने पे ही बैंक निफ्टी में मूव आ सकता था और आया भी। अब आप जरा चार्ट के ऊपर देखिए, मैं आपको ड्राइंग अपनी दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर आप देखिए, ये ये छत्तीस छः सौ छत्तीस का लेवल पंद्रह तारीख की बात हो रही है। आप अगर इसको गौर से देखेंगे तो इसको थोड़ा और नीचे कर देता हूँ मैं, आपको और क्लियर होगा। देखिए, बैंक निफ्टी बारह तारीख को यहाँ बंद हो गई, तेरह तारीख को सैटरडे था, चौदह तारीख को संडे था, यहाँ पे क्लोजिंग हो गई। और बैंक निफ्टी देखिए इसी रेंज में ओपन हुई। मैंने आपसे वही कहा था कि बैंक निफ्टी छत्तीस छः सौ छत्तीस के आसपास ओपन हो रही है। जब छत्तीस छः सौ छत्तीस के आसपास ओपन हो रही है बैंक निफ्टी, तो मैंने आपको मना किया था कि जब तक इस जोन को ये बाहर नहीं निकलती है तब तक आपको बाई नहीं करना। और अगली पाँच मिनट की कैंडल ने ही इस जोन को ब्रेक कर दिया। आप देखिए ब्रेक किया, बाद में इसी छत्तीस छः सौ छत्तीस का सपोर्ट लेकर मार्केट खड़ा हो गया सीधा सैंतीस हजार चार सौ पे, यानी कि सीधा सीधा हजार पॉइंट, ग्यारह सौ पॉइंट का आपको मूवमेंट मिला। छत्तीस छः सौ से सीधा मार्केट सैंतीस चार सौ के आसपास चला गया, यानी लगभग लगभग आठ सौ का आपको मूवमेंट मिला। अब आप कहेंगे कि सर ये आया कहाँ से, ये छत्तीस छः सौ छत्तीस कहाँ से आया? आप पीछे देखिए, ये देखिए ये क्या है, यही तो छत्तीस छः सौ छत्तीस है। इसको मैं आपको दिखा दूं मार्केट में, ये देखिए ये वाला, ये देखिए, ये यही छत्तीस छः सौ है। तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि मार्केट यहाँ पर रेजिस्टेंस, और देखिए एक लाइन ये वाली है, ये वाली लाइन है, तो आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस अगर परफेक्ट पता है तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होती है। मैंने इसी से आपको पहले ही बता दिया था कि छत्तीस छः सौ छत्तीस के ऊपर ही बाइंग बनती है, उसके पहले बाइंग नहीं बनती। पहली दो कैंडल में ही मार्केट यहाँ चला गया, इसके बाद ये नीचे आया, नीचे आने के बाद इस रेंज को, यानी कि जो ये इसने हाई बनाया था यहाँ पर ये सपोर्ट लेता रहा और इसके बाद लगातार ये ऊपर गया। तो ये पंद्रह तारीख को, सोलह को मैंने ट्रेड किया, सोलह को भी मैंने प्रॉफिट बुक किया। अब सोलह को क्या हुआ, सोलह को यहाँ पर एक रेंज आ रही थी सैंतीस सात सौ के आसपास, मार्केट सैंतीस सात सौ को टच करके और फिर नीचे आ गया। मैंने इसी जगह पर बैंक निफ्टी को सेल कर दिया था, क्योंकि मुझे पता था कि कम से कम एक तो मार्केट गैप अप ओपन हुआ है और दूसरा मार्केट ने इस जगह पर, मार्केट ने इस जगह पर एक रेजिस्टेंस है और उस रेजिस्टेंस को ये क्रॉस नहीं कर पाया। तो ये वाली जो रेड कैंडल है, इस रेड कैंडल पर मैंने सेल कर दिया और इसी ग्रीन कैंडल के हाई पर मैंने स्टॉप लॉस लगाया। आप देखिए पूरे दिन भर मार्केट ने कभी भी उसको ब्रेक नहीं किया। तो आपको पता होना चाहिए कि कब आपको सेल करना है, किस जगह पर सेल करना है।
तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर हैं। अब आप एक चीज़ और देखिए, मैं इसको फिर से डिलीट कर देता हूँ। अब आप फिर से समझिए इस चीज़ को। ये तो 16 तारीख की बात हो गई, आज 17 तारीख है। आज 17 तारीख पे मार्केट कहाँ ओपन हो रहा है? 17 तारीख को मार्केट कल के मार्केट की जो रेंज थी हाई और लो, इसके बीच में ओपन हुआ। अब मार्केट को अगर नीचे जाना है, मार्केट को अगर नीचे जाना है तो इसको तोड़ना चाहिए, इस जो कल का लो है इसको ब्रेक करना चाहिए। मार्केट ने ब्रेक करने की बजाय यहाँ पर क्या किया, सपोर्ट किया। किया सपोर्ट के नहीं किया? तो जब मार्केट ने इस जगह सपोर्ट ले लिया तो फिर मार्केट जाएगा कहाँ? मार्केट ऊपर ही तो जाएगा, क्योंकि सपोर्ट ले लिया है। अब इसने जब यहाँ पर सपोर्ट ले लिया तो अब आप देख सकते हैं ये जो लाइन है वो 36,765 की है। तो आप किसको सेल करेंगे? इसके नज़दीक वाले पुट को ही तो सेल करेंगे। मैंने छत्तीस पाँच सौ की पुट को सेल कर दिया, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि छत्तीस पाँच सौ की पुट मैंने सेल की। चूँकि मैं इसमें कम लॉट में करता हूँ तो इसमें मुझे तीन हज़ार सात सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ। ठीक है, अब दिमाग देखिए कि आपको ट्रेड कैसे करना चाहिए। बहुत आसान चीज़ें। यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया, छत्तीस नौ सौ की पुट सेल की। अब छत्तीस नौ सौ की पुट सेल करने का क्या रीज़न है वो भी मैं आपको स्पष्ट बता देता हूँ। मार्केट ने जब यहाँ पर सपोर्ट ले लिया, ठीक है, तो आप देखिए मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस में यहाँ से लेके यहाँ तक इसमें बीच में कोई भी सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं है। तो मार्केट ने जब यहाँ पर सपोर्ट ले लिया तो मार्केट को कहाँ तक जाना चाहिए, कम से कम इस लाइन तक आना चाहिए। ये लाइन है सैंतीस हज़ार एक सौ छियानवे, तो thirty seven thousand one ninety six है, क्योंकि मार्केट कल भी इसी रेंज में इसने ड्रामा किया था, यहाँ आया फिर यहाँ आया फिर यहाँ आया और इसके बाद मार्केट आज गैप डाउन खुल गया। तो ये रेंज भी एक अच्छे रजिस्टेंस की तरह वर्क करना थी। तो मुझे मालूम था कि मार्केट कम से कम thirty seven thousand one ninety six तक जाएगा और यहाँ पर मार्केट कहाँ पर खड़ा हुआ है, thirty six thousand seven sixty five पे। तो इसका मतलब है कि मार्केट thirty seven thousand one ninety six पर जाएगा तो कम से कम छत्तीस नौ सौ के ऊपर तो जाएगा। और थर्टी सेवन थाउजेंड क्या है, थर्टी सेवन थाउजेंड एक राउंड नंबर है, तो ऐसा भी हो सकता है कि मार्केट थर्टी सेवन थाउजेंड से लौट आए। तो मेरे दिमाग में क्या-क्या चल रहा था, मेरे दिमाग में ये था कि मार्केट को जाना तो चाहिए थर्टी सेवन वन नाइन्टी सिक्स तक, लेकिन थर्टी सेवन थाउजेंड राउंड नंबर है, कहीं ऐसा ना हो कि मार्केट थर्टी सेवन थाउजेंड से रिटर्न हो जाए। दूसरी चीज़, मार्केट ने आज की कैंडल ये थी, दूसरी कैंडल में इसको यहीं पर रेजिस्टेंस मिल गया thirty seven thousand sixty fifty के आसपास, तो इसका मतलब है कि मार्केट यहाँ से भी रिवर्स हो सकता है। लेकिन इतना मुझे पता था कि थर्टी सेवन थाउजेंड तक तो मार्केट को जाना ही जाना है।
जब 37,000 तक पता चल गया तो इसका मतलब है अगर हम छत्तीस नौ सौ की पुट को सेल कर देंगे तो हमको पैसा मिल सकता है, क्योंकि मार्केट छत्तीस नौ सौ से ऊपर जाएगा और चूंकि वो इन the money है तो हमको ज़्यादा पैसा मिलेगा, इसलिए मैंने छत्तीस नौ सौ की पुट को सेल कर दिया। तो ये देखिए छत्तीस नौ सौ की पुट को हमने सेल किया, इसमें हमें आठ हज़ार दो सौ अड़तीस रुपये का फ़ायदा हुआ। अब देखिए आप, जब ये मार्केट यहाँ गया, इसके बाद इसने जब इस अपने ओपनिंग हाई को ब्रेक किया तो देखिए यहाँ आया हाई पे सैंतीस हज़ार तीन सौ पे, उसके बाद फिर मार्केट नीचे आया, फिर सैंतीस हज़ार तीन सौ को इसने ब्रेक नहीं कर पाया और उसके बाद जब ये पहली रेड कैंडल बनी, मैंने उसी समय thirty seven thousand two hundred को सेल कर दिया और thirty seven thousand two hundred को सेल किया और मार्केट फिर से उसी सपोर्ट पर वापस आया, क्योंकि इसके बीच में फिर से क्या नहीं है, कोई भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस नहीं है। तो मुझे पता था कि मेरा रिस्क कितना है, केवल इस एक कैंडल का रिस्क है मेरा, बाकी इसके बाद मार्केट को यहाँ तक आना ही आना है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल तरीका है, कोई मुश्किल नहीं है मार्केट को ट्रेड करने का, आपको पता होना चाहिए। अब मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कल के लिए, आज मार्केट की क्लोजिंग कहाँ पर हो रही है, अपने लो के नज़दीक हो रही है मार्केट की क्लोजिंग। आप देखिए ज़रा ध्यान से, अगर मैं आपको समझाऊं कल के लिए क्या होने वाला है। मार्केट देखिए, ये जो तगड़ा आपको रेंज दिख रहा है, ये वाला रेंज, इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। ये जो आपको तगड़ा रेंज दिख रहा है, ये एक बार मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया। मार्केट कितनी बार सपोर्ट ले चुका है यहाँ पर, कई बार देखिए, ये, ये यहाँ सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट लिया, यहाँ सपोर्ट लिया, यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया था पहले। मार्केट जब एक ही जगह पर कई बार सपोर्ट ले लेता है तो वो सपोर्ट वीक पड़ जाता है। तो कल अगर मार्केट इस 36,765 को ब्रेक करता है तो थर्टी सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स तक इजीली चला जाएगा। लगभग लगभग 140 पॉइंट का मूवमेंट आपको एक या दो कैंडल में मिल जाएगा। तो अब कल के लिए हमारे पास आप देख सकते हैं, आप चाहें तो इन सपोर्ट रेजिस्टेंस को आप मार्क कर सकते हैं। अब आपको साफ-साफ दिख रहा है कि मेरे लिए ये वाली रेंज जो आपको दिख रही है, ये वाली रेंज बहुत इंपॉर्टेंट है और ये वाली रेंज बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब मार्केट सीधी सी बात हो गई कि इसके बीच में रहेगा, मैं कुछ भी करने वाला नहीं हूं। या तो मार्केट को ऊपर निकलना है तो इस रेंज को ब्रेक करे, या मार्केट को नीचे जाना है तो इस रेंज को ब्रेक करे। जब भी इस रेंज को ब्रेक करेगा मैं अपनी एंट्री डाल दूंगा। मुझको क्या देखना है, मैं तो चूंकि आपको पता है सबको कि मैं एंटीसिपेशन करके ही ट्रेड ले लेता हूं, तो अगर मेरे को एंटीसिपेट के आधार पर ये पता चल गया, जैसे ही 36,765 को इसने ब्रेक किया, मैं ऊपर से कॉल शॉर्ट कर दूंगा। छत्तीस आठ सौ की, छत्तीस नौ सौ की, सैंतीस हज़ार की मैं कॉल शॉर्ट करूँगा। अगर मार्केट ने ऊपर की तरफ गया तो मार्केट क्या कर सकता है, जैसे ही मार्केट 37,196 के आसपास पहुंचेगा, मैं यहाँ से पुट सेल करना शुरू कर दूंगा। 36,800 की पुट, 36,600 की पुट, 36,500 की पुट मैं सेल कर दूंगा। और कल है एक्सपायरी, कल हमारी ख्याल से एक्सपायरी है, एक सेकंड में तो दिन ही भूल जा रहा हूँ आजकल, पता नहीं क्या है। हाँ, कल एक्सपायरी है। जब कल एक्सपायरी है, जनरली एक्सपायरी वाले दिन मार्केट क्या करता है, कहीं पर ओपन होता है, उसके बाद वो ऊपर जाता है, कॉल के प्राइस बढ़ जाएंगे, वहाँ पे लोग कॉल शॉर्ट करना शुरू करेंगे, फिर मार्केट नीचे आएगा, पुट के प्राइस बढ़ जाएंगे, लोग पुट कर शॉर्ट करना शुरू करेंगे, और लगभग साढ़े दस बजे के आसपास मार्केट जिस जगह पर होगा वह उसी के आसपास मार्केट घूमता हुआ बंद हो जाता है। 90% केसेस में एक्सपायरी वाले दिन निफ्टी, बैंक निफ्टी वोलाटाइल होकर और उसी रेंज में बंद हो जाती है जिस रेंज में दस तीस के आसपास होती है, साढ़े दस के आसपास होती है, उसी रेंज में बंद हो जाती है। अगर कल मार्केट को ट्रेंडिंग मार्केट बनना है तो ट्रेंडिंग मार्केट बनने के लिए मार्केट को इस रेजिस्टेंस जोन को तोड़ना पड़ेगा, तो मार्केट ट्रेंडिंग हो सकता है ऊपर की तरफ, और इस सपोर्ट को तोड़ना पड़ेगा तो डाउन साइड में ट्रेंडिंग होता है, हो सकता है। जहां तक मेरा अनुभव कह रहा है, मार्केट को अप साइड में ज़्यादा उसमें मूवमेंट के लिए गुंजाइश नहीं है। ये जो रेंज है आपकी, इस रेंज को ब्रेक कर पाना मार्केट के लिए पॉसिबल नहीं है। मार्केट कल इसी रेंज में बंद हो जाएगा। तो आप देख सकते हो, क्योंकि चूंकि आजकल बैंक निफ्टी 35,000 के ऊपर चल रहा है, 36,000 के ऊपर चल रहा है, तो 500-700 पॉइंट का मूवमेंट कभी ओपनिंग पे हो जाता है या मार्केट खुलने के बाद भी 500 से 700 पॉइंट का मूवमेंट दे रहा है। अब आज ही देख लीजिए, से 37,300 तक गया, लगभग लगभग 500-600 पॉइंट का मूवमेंट है। कल भी मार्केट में 500 से 600 पॉइंट का मूवमेंट आपको ईजिली देखने को मिलेगा। तो और 600 पॉइंट का मूवमेंट अब बैंक निफ्टी में आप ये मान कर चलो आम हो गया है, मतलब ये नॉर्मल हो गया है। पहले बैंक निफ्टी में एक वीक में 500-700 पॉइंट का मूवमेंट हुआ करता था, अब बैंक निफ्टी में एक दिन में 500-700 पॉइंट का मूवमेंट है। और वो मार्केट जितना वोलाटाइल होगा आप उतना ही अधिक प्रॉफिट बना पाएंगे। तो सीधी सी बात है, जब भी मार्केट इस रेंज के पास जाएगा मैं कॉल को सेल करूंगा, मार्केट इस सपोर्ट के पास आएगा मैं पुट को सेल करूंगा। तो ध्यान क्या देना है, अगर मार्केट ने इस सपोर्ट को ब्रेक कर दिया आप पुट से निकल के कॉल में अपनी पोजीशन बढ़ा लेंगे, और अगर मार्केट ने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया तो आप कॉल से निकल के पुट में आप पोजीशन बना लेंगे। लेकिन हम, हम एक बात ध्यान रखना, ये जो रेजिस्टेंस और सपोर्ट जोन मैं कल के लिए आपको बता रहा हूँ, इसके ब्रेक होने का मतलब क्या है, मार्केट में जो कैंडल बनेगी वो क्लोजिंग बेस पर आपको देखना है कि क्लोजिंग जो है 5 मिनट की कैंडल में अगर 37,321 के ऊपर कैंडल क्लोज हो जाती है तो इसका मतलब है मार्केट में अप ट्रेंड रह सकता है कल के दिन, और मार्केट फिर यहाँ से 37,321 से 37,700 तक, यानी यहाँ से इसको 400 पॉइंट की रैली मिल सकती है। सिमिलरली अगर मार्केट इस 36,765 को ब्रेक कर देता है तो नीचे की तरफ 36,461 तक आराम से जा सकता है। तो ये डिपेंड करेगा मार्केट के ऊपर, कल मार्केट की कंडीशन क्या है, क्योंकि कल एक्सपायरी है, एक्सपायरी वोलाटाइल रहती है उसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन एक्सपायरी वाले दिन मार्केट ट्रेंडिंग 10% होता है और रेंज बाउंड 90% होता है। तो ध्यान रखिएगा, मार्केट कहीं पर भी ओपन हो उसके बाद वो ऊपर जाएगा, ऊपर जाने के बाद वो नीचे आएगा, नीचे आने के बाद वो एक रेंज में ट्रेड करने लगेगा। आप कल नोट करिएगा, मार्केट का कल यही सिनारियो रहने वाला है। ये सिनारियो केवल एक कंडीशन में ट्रेंडिंग में कन्वर्ट हो सकता है, जो मैंने आपको ये जोन बता दिया है। इस जोन का ख्याल रखिए और सेफली ट्रेड करिए, आप डेफिनेटली पैसा बनाएंगे, डेफिनेटली आप पैसा बनाएंगे। बाकी रही बात, बहुत से लोगों ने मुझको कॉल करके पूछा है कि सर COPPER आपने कैसे ले लिया था, आपने thirty three, thirty four thousand का प्रॉफिट यहाँ पे बना रहा है। मैं COPPER का भी आपको बता देता हूँ। COPPER कहाँ है, ये COPPER है, ये देखिए COPPER है। अब आप COPPER में सिंपल सा आप देख लीजिए, अगर मैं इसको थोड़ा सा चार्ट को छोटा करूं तो आप सिंपल सा देखिए कि एक सेकेंड हॉरिजॉन्टल लाइन उठा लेता हूं। आपको ये बड़ी बड़ी विक दिख रही है, ये बड़ी बड़ी विक दिख रही है। सिंपल सा आप किसी भी विक पर आप हाई पर आप ये लगा दीजिए, ये हो गया इसका विक। दूसरा आप ये देखिए, आप यहाँ से मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया था, ये रेजिस्टेंस लगा दीजिए। अब ये आपका क्या बन गया, एक जोन बन गया। छियालीस, छः सौ छियालीस रुपये पैंतालीस पैसे से छः सौ सैंतालीस रुपये पिचासी पैसे। मार्केट टॉप पर चल रहा है, तो टॉप पर चल रहा है तो उसमें क्या होता है, प्रॉफिट बुकिंग आती है। आज मार्केट ने क्या किया, आज सत्रह तारीख है, आप देखिए मार्केट कहाँ ओपन हुआ, इसी रेंज में ओपन हुआ कि नहीं हुआ। और जैसे ही रेंज के नीचे निकला मैंने इसको सेल कर दिया और इसके हाई के ऊपर मैंने एसएल डाल दिया। मतलब एक डेढ़ रुपए का एसएल लेके, ये मैं इस समय जिस समय था मैं गाड़ी चला रहा था, मैं देख नहीं पाया, नहीं तो मेरा जो टारगेट था वो 41 था और 41 पे मुझे एग्जिट करना था, मैं निकल नहीं पाया। तो कोई बात नहीं, नहीं निकल पाया, नहीं निकल पाया, लेकिन मार्केट जो है उसने अभी भी हमको एक प्रॉफिट दे रहा है। अब देखिए, तो सिंपल सा, बिल्कुल कोई फंडा कोई मुश्किल नहीं था। हमारी रेंज हम जब भी बनाते हैं एक रेजिस्टेंस जोन बनाते हैं, मार्केट उस रेजिस्टेंस जोन में ओपन होता है। अगर ऊपर की तरफ जाता है तो हम बाई साइड में बैठ जाते हैं, नीचे की तरफ आता है तो सेल साइड में बैठ जाते हैं। बहुत सिंपल सा फंडा है, कोई मुश्किल नहीं है। अब देखिए, चूंकि मुझे यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लेना था, अब मैं प्रॉफिट बुक नहीं कर पाया। अब मार्केट चल कैसे रहा है, ये मार्केट सीधा सीधा यहाँ आया, इसके बाद ये नीचे गया, फिर ये ऊपर आया, फिर ये नीचे गया, फिर ये ऊपर आया और अभी इस कंडीशन पे खड़ा है। तो अगर आप देखेंगे तो मार्केट जो है वो एक चैनल टाइप में इस तरफ चल रहा है। अब मैं इसको क्या करने वाला हूँ, मैं बिल्कुल सिंपल सा तरीका है मेरा, ये जो कैंडल है, यानी इस कैंडल पे अगर मैं कर्सर रखूं 643.50, आप यहाँ पर हाई देखेंगे इस कैंडल पर 643.50। अब देखिए इसने लो बनाया, इसके बाद हायर लो बना दिया, इसके बाद इसने फिर हायर लो बना दिया। अगर मार्केट को ऊपर निकलना है तो ये इसको तोड़ के निकलेगा और इसका हाई क्या है, 643.50, 643.50। मैं 643.50 का एसएल डाल देता हूँ, मार्केट ने जो पैसा दिया उस पैसे को लेके मैं निकल जाता हूँ। तो आपके सामने मैं एग्जिट पर एसएलएम पे 643.50 हाई है, 55 का मैं एक एसएल लगा देता हूँ। ये मैंने इसका एक एसएल लगा दिया, आप ऑर्डर बुक में देख लीजिए, मैंने 643.55 का एसएल लगा दिया, बस कंप्लीट काम। अब मेरे को टेंशन की कोई बात ही नहीं है, मेरा एक प्रॉफिट जो है वो लॉक हो गया है 643.50 के बाद, मतलब हमको लगभग लगभग पौने तीन तीन रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा और पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मार्केट को कैसे ट्रेड करना है, कहाँ पर ट्रेड करना है, ये आपको पता होना चाहिए। जनरली मार्केट जो है, अब यहाँ पर आप देखिए, ज़रा बहुत ध्यान से देखिए, मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। ये देखिए इसका लो है, ठीक है, ये और ये इसकी एक रेंज है। अब आप बताइए 39.95 यानी 640 और 642, 640 642 के आसपास इसका एक सपोर्ट जोन बन रहा है कि नहीं बन रहा। अब ये सपोर्ट जोन बन रहा है, मार्केट ने देखो इसी जोन के बीच में सपोर्ट लेके ऊपर चला गया। इसीलिए मैं बोल रहा था कि मेरा टारगेट 641 रुपये था, अगर 641 पे मैं देख पाता मार्केट को तो मैं एग्जिट कर जाता। तो दोस्तों बिल्कुल मुश्किल नहीं है। तो मैं आप लोगों को बता रहा था कि तीन मंत्र हैं मेनली मार्केट से पैसा बनाने का। पहला तो ये है कि आपके पास एक सेटअप होना चाहिए, कोई भी सेटअप हो। जैसे मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस पे वर्क करता हूँ, मेरे सपोर्ट रेजिस्टेंस मेरे स्टूडेंट भी मानते हैं कि सर बहुत स्ट्रांग होते हैं, आपने जो लाइन एक बार ड्रॉ कर दी उस उसको तोड़ना मार्केट को मुश्किल होता है। तो उसका कारण ही यही है कि मैं इस पे स्टडी किया हूँ, बहुत से लोग और चीज़ों की स्टडी करते हैं। तो आप किसी भी चीज़ पर स्टडी करिए, मार्केट बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, मार्केट बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। केवल आपको पता होना चाहिए कि आपको ट्रेड कैसे लेना है। आपके पास एक सेटअप होना चाहिए। अब देखिए सेटअप आप लोगों के पास, बहुत से लोगों के पास बहुत सारे सेटअप हैं, यूट्यूब आप देखते ही रहते हैं, यूट्यूब देखने के साथ साथ और भी जगह से आप पता करते रहते हैं, अपने मित्रों से पता करते रहते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगा सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है, जो मैं भी फेस किया हूं जिस समय मैं स्ट्रगल कर रहा था, और आप लोग भी इस चीज़ को जानते हैं। आप लोगों में जो सबसे बड़ी कमी या मुझ में जो सबसे बड़ी कमी थी उस समय, उसमें ये थी कि मैं किसी भी एक सेटअप पर लगकर काम कभी नहीं किया जब मैं स्ट्रगल कर रहा था। यानी कि लगभग लगभग तीन महीने आपको कुछ भी नहीं देखना है, कोई भी एक सेटअप उठा लीजिए, कोई भी एक सेटअप उठा लीजिए और उस पर ट्रेड करिए। जैसे अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें, ये बैंक निफ्टी का हमारा चार्ट है, ठीक है। अब ये बैंक निफ्टी का हमारा पाँच मिनट का आज ही का चार्ट है। अब आप यहाँ से कुछ भी उठा लीजिए, मान लो अगर हम स्टडीज़ में जाते हैं और मूविंग एवरेज ही उठा लेते हैं, ये मूविंग एवरेज हमने उठा लिया। अब मूविंग एवरेज हमने जो उठाया उसमें आप कोई भी पीरियड लगा दीजिए। जैसे मैं जनरली 21 पीरियड का इस्तेमाल करता हूँ, 21 पीरियड का, और सिंपल की जगह एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज इस्तेमाल करता हूँ, ये हमने लगा दिया। अब आप देखिए मार्केट जब भी इसके ऊपर गया आप बाई करिए। अब आपको मैं यहीं दिखा दूं, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। आपने देखिए यहाँ पर मार्केट कहाँ कितने पे चल रहा है, 37,021 पे। 37,000 से ये कहाँ तक गया, आ, मैं इसको भी आपको दिखा दूं।
ये देखिए मार्केट यहाँ पर क्या है, 37,000 पे, कहाँ तक गया, 37,400 तक गया। क्या 400 पॉइंट की रैली कम होती है? तो मार्केट इसके ऊपर गया, जब इसके नीचे निकला आप यहाँ पे निकल जाओ, तब भी आपको 250 पॉइंट निकलते। जब मार्केट इसके नीचे गया आप सेल साइड में बैठ जाओ। जरा देखिए यहाँ पे इसके नीचे 37,277 से 37,854, लगभग लगभग 400 पॉइंट का मूवमेंट आपको यहाँ मिला। तो आपको पता होना चाहिए कि आपको ट्रेड कब लेना है। एक दो स्टॉप लॉस हिट होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको छोड़ दीजिए, कोई और चीज़ ले लेते हो। जैसे मान लो हम एम ए सी डी ले लेते हैं, एम ए सी डी ले लेते हैं। अब आप एम ए सी डी को देख लीजिए, एम ए सी डी भी बता रहा है आपको। ये देखिए जब ब्लैक लाइन ऊपर की तरफ गया आपको बाई करना है, दोनों लाइन एक, एक साथ आ गई, आपको एग्जिट करना है। क्या 400 पॉइंट का मूवमेंट ये नहीं दे रहा है? यहाँ पर देखिए दोनों लाइनों के बीच में गैप बढ़ना शुरू हुआ, ये नीचे गया, यहाँ पे आपको 400 पॉइंट का मूवमेंट मिला। यहाँ पर देखिए इसके नीचे गया, एक स्टॉप लॉस आपका यहाँ हिट होता, उसके बाद अगेन आप सेल करते, यहाँ से लेके यहाँ तक का आप मूवमेंट कैप्चर कर सकते थे। तो दोस्तों मार्केट में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है कि आप कैसे, बस दिक्कत क्या है, एक दिन आप ट्रेड करते हो, दो दिन ट्रेड करते हो, तीन दिन ट्रेड करते हो, बहुत सारे लोग एक हफ्ते तक अपनी हिम्मत जुटा लेते हैं, एक हफ्ते के बाद क्या कहते हैं, अब सर नहीं हो पाएगा, इसमें तो कोई प्रॉफिट बन ही नहीं रहा है। दोस्तों विश्वास मानिए, एक सेटअप 3 महीने, दुनिया का कोई सा भी सेटअप उठा लो, कोई सी भी एक मूविंग एवरेज की लाइन डाल दो, 20 की डाल दो, 50 की डाल दो आप, और उसके ऊपर बिल्कुल बैठ जाओ। बैठने के बाद 3 महीने तक आपको उसी पर काम करना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। शेयर मार्केट में कुछ नहीं होता है, बहुत आसान होता है। एक कोई भी सेटअप पकड़ लीजिए, लेकिन 3 महीने तक कंटिन्यूअसली उस पर प्रैक्टिस करिए। लेकिन लोग क्या है, 2-4 स्टॉप लॉस हिट हुए नहीं कि उसको छोड़ के वो क्या करते हैं, चलो दूसरा सेटअप देखते हैं, दूसरे के बाद तीसरा सेटअप देखते हैं, तीसरे के बाद चौथा सेटअप, सेटअप सेटअप के चक्कर में उनके समय निकलता जाता है और वो साल दर साल उसी पोजीशन पर रहते हैं या अपना लॉस करते रहते हैं। तो पहला मंत्र जो है, एक सेटअप को पकड़ के 3 महीने तक काम करना। दूसरा मनी मैनेजमेंट। बहुत से लोगों को हमने देखा है, उनके पास अकाउंट में 1 लाख रुपया है, 1 लाख रुपए में अगर 3 बैंक निफ्टी शॉर्ट हो रही हैं या बाई हो रही हैं तो वो तीनों ले लेते हैं। मैं क्या कहता हूँ, 33% का पैसे का यूज़ करिए, बल्कि 25% का यूज़ करिए। 25% में जितना आता है उसको लीजिए, बाकी 75% पैसा आप रखिए। लेकिन क्या होता है, दिमाग में ये रहता है, यार अगले व्यक्ति ने तो इतना प्रॉफिट एक दिन में बनाया, मेरा प्रॉफिट इतना कम क्यों बन रहा है। तो वो क्या करते हैं, अपना लॉट साइज बढ़ाते रहते हैं। भाई मनी मैनेजमेंट देखो ना, दूसरे ने अगर 10 लॉट लिए तो उसके अकाउंट में पच-, 5 लाख रुपया भी तो है, आपके अकाउंट में 1 लाख रुपया है तो आप 33% का यूज़ करिए ना उसका। तो दूसरा है मनी मैनेजमेंट। और तीसरा जो मूल मंत्र है वो है साइकोलॉजी। अब साइकोलॉजी क्या है, अब आपको ये पता होना चाहिए। देखिए हमारा COPPER का बुक हो गया प्रॉफिट। साइकोलॉजी क्या है? साइकोलॉजी ये है कि आपको यहाँ पर जहाँ पर आप ट्रेड लेने जा रहे हो तो आपको क्या डर लगता है कि अगर हमने यहाँ पे सेल कर दिया मार्केट कहीं ऊपर ना चला जाए, या आपने यहाँ पर कहीं पे बाई करने की कोशिश की, आपको लगता है मार्केट नीचे ना चला जाए क्योंकि मार्केट नेगेटिव है, हो सकता है ऊपर आके फिर नीचे चला जाए। दोस्तों मार्केट कहीं भी जाए, मार्केट कहीं पर भी जाए, आपको अपने सेटअप पर विश्वास होना चाहिए। आप अपने सेटअप के अकॉर्डिंग ट्रेड करोगे। आपने एक सेटअप बना लिया कि आपको अगर इस सेटअप के ऊपर निकलता है आपको बाई करना है, इसके नीचे निकलता है आपको सेल करना है। आप अपने आप में स्ट्रांग रहो, डबल माइंडेड नहीं। आप लोगों ने अगर क्रिकेट देखते होगे तो बहुत बार कमेंटेटर से ये बात सुनी होगी कि पहले बैट्समैन गेंद छोड़ना चाहता था, फिर उसने शॉट मारने का सोचा और गेंद जो है बल्ले का बाहरी किनारा लेके स्लिप पे चली गई। तो आदमी कब आउट होता है? जब वो डबल माइंडेड होता है। तो आपको डबल माइंडेड नहीं होना है, आपको बिल्कुल फिक्स रहना है कि मार्केट इसके नीचे आएगा मैं सेल करूंगा, इसके ऊपर जाएगा मैं बाई करूंगा। स्टॉप लॉस होगा होगा। स्टॉप लॉस ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसका नहीं होता है। स्टॉप लॉस इस, अ, शेयर मार्केट का पार्ट है और वो आपका होगा ही होगा। लेकिन ये जो तीन नियम हमने आपको बताए हैं, तीन मूल मंत्र बताए हैं, इनको आप बिल्कुल डट के पकड़िए और तीन महीने तक ट्रेड करिए। फिर मुझे फ़ोन करके बताइए कि सर आप सही कहते थे या गलत कहते थे। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।